दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक्सपोर्ट करती है और आज पूरे भारतवर्ष में हमारे franchise शोरूम और डीलरशिप शोरूम है और हजारों की संख्या में एसोसिएट पार्टनर और एफएलबी पार्टनर हैं। इसीलिए मैं अपने लाइफ के एक्सपीरियंस से आपको बताता हूं कि कौन से ऐसे तरीके हैं जिससे बिजनेस को आसानी से ग्रो किया जा सकता है। मतलब आज का जो हमारा विषय है वो है how to grow your business. एक युवा जब किसी बिजनेस का शुभारंभ करता है या एक व्यक्ति जो बिजनेस को लंबे समय से चला रहा होता है, उन दोनों के मन में ही एक बात जरूर होती है कि मुझे अपने बिजनेस को ना बहुत बड़ा करना है, इतने बड़े पैमाने पर करना है कि मैं इंडस्ट्री में टॉप करूं। और उन्हीं लोगों को अपने लाइफ में वो माइलस्टोन बनाकर देखता है जिन्होंने अपनी इंडस्ट्री में टॉप किया होता है। जैसे अंबानी, अडानी, टाटा, रिलायंस, ये वो कंपनीज है जिनको देखकर हर व्यक्ति के मन में एक प्रश्न आता है कि यार ये इतने बड़े कैसे हो गए, मैं अपनी कंपनी में, अपनी इंडस्ट्री में, अपने बिजनेस में इतना बड़ा कैसे कर सकता हूं। ये सभी प्रश्न हर व्यक्ति के मन में होते हैं। तो आज इसी बारे में बात करने वाला हूं, how to grow your business. हमेशा बिजनेस में ना एक बात आपने सुनी होगी, जो कॉमन डायलॉग है, काफी सारे लोग उसको बोलते हैं कि जो दिखता है वो बिकता है, जो दिखता है वो बिकता है। इस बात को थोड़ा ध्यान से समझ लेते हैं कि दिखने का तरीका क्या है। सबसे पहले फोकस ऑन रीच। आप क्या ऐसा करें कि जिससे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आपकी पहुंच हो, मतलब लोगों के द्वार तक आप पहुंच सकें, उनके डोर स्टेप तक पहुंच सकें, उनकी पॉकेट तक पहुंच सकें, उनके मोबाइल फोन तक पहुंच सकें। कुछ ऐसा करें कि आपकी रीच लोगों तक ज्यादा से ज्यादा पहुंचे। और उसका तरीका क्या है, इस बात को समझना बहुत जरूरी है। इजीली अवेलेबल, अब कोई भी व्यक्ति ना हर वो चीज खरीदना पसंद करता है जो आसानी से उपलब्ध हो जाती है। अब मान लीजिए आप कोई जिम ज्वाइन करना चाहते हैं, तो ऐसा नहीं कि अपने घर से 25 किलोमीटर 30 किलोमीटर जाकर आप जिम ज्वाइन करेंगे। एक दिन दो दिन तो कर सकते हैं पर रोजाना ऐसा नहीं कर सकते। तो आप क्या चाहेंगे कि आपके इलाके में कोई आसपास में कोई जिम हो जिसका अच्छा ब्रांड हो, जिसकी अच्छी चेन हो। इसका मतलब आप ऐसी जगह पर वर्कआउट करना चाहेंगे जो एक अच्छा ब्रांड भी हो, जिनका बड़ा नेटवर्क भी हो और जो इजीली एक्सेसिबल और रीचेबल हो, मतलब उसकी अवेलेबिलिटी आपके एरिया में आसानी से हो। 4-5 किलोमीटर के दायरे में वो आपको मिल जाए तो आपके लिए सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल है। इसी सिद्धांत को समझते हुए ना आज जो नए चेन ऑफ जिम्नेजियम आ रहे हैं वो नंबर ऑफ franchise बना रहे हैं, नंबर ऑफ यूनिट्स बना रहे हैं, नंबर ऑफ एसोसिएट पार्टनर्स बना रहे हैं, एग्जिस्टिंग जिम को भी अपने ब्रांड के साथ कन्वर्ट कर रहे हैं। जैसे कल्ट उसका एक एग्जाम्पल है, एनी टाइम फिटनेस एग्जाम्पल है, द जिम एग्जाम्पल है। ऐसे बहुत सारे जिम चेन हैं जो इस तरीके से तेजी से डेवलप करते जा रहे हैं। उन्हें पता है कि जितना ज़्यादा ईजीली हम लोग अवेलेबल होंगे उतना ज़्यादा लोगों तक पहुंचेंगे और जितने ज़्यादा लोगों तक पहुंचेंगे उतनी रीच के साथ साथ हमारा बिजनेस भी तेजी से ग्रो करेगा। एंड ईजीली एक्सेसिबल, कि कोई भी व्यक्ति वहां एक्सेस आसानी से कर सके, बहुत कंफर्ट तरीका हो वहां पर एक्सेस करने का। और अगर आप अपने बिजनेस में कुछ ऐसा करें कि आपका प्रोडक्ट या आपकी सर्विस ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास, ज़्यादा से ज़्यादा डीलर्स के पास, ज़्यादा से ज़्यादा शॉपकीपर्स के पास, ज़्यादा से ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटर्स के पास अवेलेबल हो, मतलब उसकी अवेलेबिलिटी भी बढ़ जाए और कंज्यूमर को उसकी एक्सेसिबिलिटी भी बढ़ जाए, तो आसानी से आप ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकते हैं। और साथ-साथ डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क एक ऐसा क्रिएट हो जाए जिससे आसानी से हर शहर, हर राज्य, हर तबके, हर तालुका, हर गांव तक आपकी रीच हो जाए।
तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें। और टाटा, रिलायंस, अडानी, अंबानी, इन लोगों ने भी यही काम किया है कि अपने डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को स्ट्रांग बनाया है। अब प्रश्न ये उठता है कि एक स्मॉल स्केल बिजनेस ओनर कैसे बिजनेस का नेटवर्क बनाए, आपकी फ्रेंचाइजी लेगा कौन और लेगा क्यों? आपके मन में ये प्रश्न रहता है। कई सारे लोग ये सोचते हैं कि बड़ी बड़ी कंपनीज ही franchise बिजनेस करती हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क बनाती हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज ही चैनल पार्टनर बनाती हैं। तो ध्यान रखिएगा, ये आपका बहुत बड़ा मिथ है। सबसे पहली बात ये समझ लीजिएगा, जो भी स्मॉल स्केल पर बिजनेस कर रहा है, जैसे वो अपने बिजनेस के franchisee, dealer, distribution network, channel partner बनाता है, धीरे धीरे उसका नेटवर्क ग्रो होने लगता है और वो छोटी सी कंपनी कुछ ही समय में बहुत बड़ी कंपनी बन जाती है। मेटास ओवरसीज लिमिटेड इस बात का प्रत्यक्ष उदाहरण है कि एक शोरूम से हमने शुरू किया और पिछले दस साल में पूरे भारतवर्ष में चेन ऑफ शोरूम को हमने बना दिया। तो यहां बहुत जरूरी है इस बात को समझना कि आपकी रीच ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हो। प्रश्न ये उठता है कि हो कैसे? कि सर आपने ये तो कह दिया आपकी रीच बढ़नी चाहिए, आपका नेटवर्क बढ़ना चाहिए, आपका सेल्स वॉल्यूम बढ़ना चाहिए, आपकी एक्सेसिबिलिटी बढ़नी चाहिए, पर ऐसा होगा कैसे? उसके लिए सबसे पहले बात क्या है, अगर आपका कोई प्रोडक्ट ऐसा है या सर्विस ऐसी है जिसको आप डिजिटली सेल कर सकते हैं तो डिजिटल प्लेटफॉर्म का जरूर इस्तेमाल करें। आज हर व्यक्ति स्मार्टफोन से जुड़ा हुआ है और स्मार्टफोन के माध्यम से इंटरनेट से उसका सीधा एक्सेस है। इसका मतलब आप सीधा व्यक्ति के मोबाइल फोन से लेकर उसके दिमाग तक जा सकते हैं। इसीलिए जरूरत है अपने प्रोडक्ट, अपनी सर्विसेज को डिजिटली तेजी से आगे बढ़ाने की। और उसका प्लेटफॉर्म क्या है? आप ई कॉमर्स वेबसाइट के जरिए, खुद के ई कॉमर्स के जरिए, मल्टी वेंडर साइट्स के जरिए या सोशल मीडिया के जरिए या गूगल ऐड के जरिए आप आसानी से लोगों तक पहुंच सकते हैं। तो डिजिटली अपने आप को ग्रो करें। Next, grow number of units. Friends कहते हैं ना, अनुभव बढ़ने के साथ साथ अगर अनुपातिक रूप में आपका बिजनेस और यूनिट्स नहीं बढ़ रही हैं तो आप घटना शुरू हो जाएंगे। ध्यान रखिएगा, एक्सपीरियंस बढ़ने के साथ साथ अगर आपके बिजनेस का वॉल्यूम नहीं बढ़ रहा, बिजनेस का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बढ़ रहा, number of employee, number of machinery, number of tools, number budget of marketing नहीं बढ़ रहा है, तो अनुपातिक रूप में आप कम बढ़ पा रहे हैं, मतलब आप घटना शुरू हो गए हैं। इसीलिए जरूरी है इस बात पर फोकस करना कि अपने बिजनेस में franchisee network, dealership network, distribution network बनाकर तैयार करें ताकि आपकी रीच ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हो और आप अपने बिजनेस को आसानी से एक्सपेंड कर सकें। अब इसको करने के लिए क्या तरीका है ये भी मैं भी आपको बताने वाला हूं, ध्यान से समझिएगा। Recall value of your business, अगर आप इस पर भी फोकस करते हैं ना तो आप आसानी से ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सकते हैं। अब रिकॉल वैल्यू ऑफ बिजनेस का मतलब क्या है? देखिए, एक कंज्यूमर ने आपका प्रोडक्ट एक बार देख लिया, आपकी सर्विसेज एक बार देख ली, आपका विज्ञापन एक बार देख लिया, लेकिन उसके मन में लगातार प्रभाव बनाए रखने के लिए आपको बिजनेस में रिकॉल करना पड़ेगा, मतलब निरंतर राइट तरीके से मार्केटिंग करनी पड़ेगी। अच्छा, मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, टाटा तो बहुत बड़ी कंपनी है, आज टाटा इतनी बड़ी कंपनी है कि उसको नए विज्ञापन करने की जरूरत नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी टाटा लगातार विज्ञापन कर रहा होता है अपने प्रोडक्ट्स को, अपनी सर्विसेज को, आने वाले प्रोडक्ट्स के लिए। जैसे आईपीएल को अभी टाटा ने स्पॉन्सर किया, टाटा आईपीएल। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि रिकॉल वैल्यू जब तक बनी रहेगी तब तक कंज्यूमर के दिमाग में उनका प्रोडक्ट, उनका ब्रांड एस्टेब्लिश रहेगा, और जितने लंबे समय तक रिकॉल वैल्यू बनी रहेगी उतने लंबे समय तक वो इंडस्ट्री में किंग बने रहेंगे। इसीलिए कम से कम इतना प्रयास जरूर करें, become the best known in your industry. मैंने ये नहीं कहा कि आप विश्व की सबसे बड़ी कंपनी बन जाएंगे एक साथ। सबसे पहले आप अपने डिस्ट्रिक्ट की बड़ी कंपनी बने, अपने जोन की बड़ी कंपनी बने, अपनी स्टेट की बड़ी कंपनी बने, अपनी इंडस्ट्री की बड़ी कंपनी बने, भारत की सबसे बड़ी कंपनी बने। उसके लिए ज़रूरत है रिकॉल करने की। अब प्रश्न होता है कि रिकॉल करें कैसे? तो रिकॉल करने के लिए क्या करना है? कंसिस्टेंट मार्केटिंग करनी है आपको। मार्केटिंग ना फ्रेंड्स कोई ऐसा नहीं है कि हम क्राइसिस पर मार्केटिंग करते हैं, सेल नहीं है तो मार्केटिंग कर लो ताकि नई लीड्स आए और हम सेल कर लें। मार्केटिंग एक कंसिस्टेंसी से चलने वाला कंसेप्ट है। जब आप लगातार अनेकों वर्ष तक मार्केटिंग करते रहते हैं तो उसका प्रभाव कंज्यूमर के दिमाग पर पड़ता है, और वो ना चाहते हुए भी सबसे पहले प्रोडक्ट की अगर याद आती है तो पहले आपका ब्रांड उसको याद आता है। इसीलिए ज़रूरत है कंसिस्टेंसी से मार्केटिंग करने की और कुछ ऐसा करने की कि आप ग्राहक का अटेंशन ग्रैब कर सके। जैसे जितने भी क्रिकेट लवर है ना, वो जब मैच देखते हैं तो वो नहीं बोलते मैं आईपीएल देख रहा हूँ, वो टाटा आईपीएल देख रहा हूँ, फाइन। तो क्या हुआ कि आपने कस्टमर के अटेंशन को ग्रैब किया, उसके बावजूद भी टाटा जैसी कंपनी क्रिकेट मैच को पूरा स्पॉन्सर करने के बाद भी, मतलब टाइटल स्पॉन्सर करने के बाद भी, पिच पर, मैदान पर, ग्राउंड पर इतनी तरह की एडवर्टीजमेंट करती है कि कहीं ना कहीं रिकॉल वैल्यू बनी रहे, इसीलिए ताकि कस्टमर का अटेंशन उनके ब्रांड के प्रति लगातार बढ़ता रहे। Add value to the customer. अपने कस्टमर को ना कुछ ऐसा दो जो आपका कोई कॉम्पिटिटर नहीं दे रहा है। जब आप अपने कस्टमर को वैल्यू एडिशन करके देते हैं ना, जैसे टाटा की गाड़ियों में अगर आप देखेंगे तो हर बार कोई ना कोई ऐसा नया फीचर वो लेकर आते हैं जिसकी वजह से कस्टमर का ट्रस्ट उन पर और अधिक बढ़ जाता है। वो कहते हैं ना कि टाटा जो है वो एक ट्रस्टवर्दी ब्रांड है। क्यों? क्योंकि टाटा ने लोगों की भावनाओं को समझते हुए उनको वैल्यू एडिशन तो दिया ही दिया, उनके सेफ्टी को, उनके बजट को, हर चीज़ को ध्यान में रखते हुए अपने प्रोडक्ट डेवलप किए। तो वैल्यू एडिशन आप क्या दे सकते हैं अपने क्लाइंट को, और उस पर ज़रूर विचार करें, क्योंकि वैल्यू एडिशन ही आपके लिए नए रेफरल जनरेट करता है और कस्टमर का ट्रस्ट भी आपके ब्रांड में जनरेट करता है। उसके बाद establish relation with your client. एक कस्टमर जब क्लाइंट के रूप में कन्वर्ट हो जाता है ना, तो उससे एक ऐसा ट्रस्टवर्दी रिलेशन डेवलप करें ताकि वो आपका एक लॉयल कस्टमर बन जाए। और लॉयल कस्टमर जो होता है ना, वो कभी भी ब्रांड को छोड़ता नहीं है। वो ब्रांड के प्रति इतना लॉयल होता है कि दूसरा ब्रांड उससे ज़्यादा अच्छी चीज़ दे रहा हो तब भी वो उसी ब्रांड को खरीदता है। और जब वो ट्रस्टवर्दी पर्सन एक लॉयल कस्टमर बन जाता है तो कहीं ना कहीं ब्रांड एम्बेसडर के रूप में, माउथ पब्लिसिटी के रूप में या एक रेफरल जनरेशन के रूप में आपकी कंपनी के लिए निरंतर काम करता रहता है। और काफ़ी सारी कंपनी इस बात को फोकस करती है। और ये सारी चीज़ें ना जो आपको लग रहा है ये पॉइंट्स मैंने आपको बताए, ये मैं अपनी कंपनी में तो इंप्लीमेंट करता ही हूँ, साथ साथ ये मैं आपको सिखाऊंगा भी कैसे आप सीख सकते हैं, इसके बारे में मैं भी आपको बताऊंगा। उसके बाद फोकस ऑन राइट लीड। अभी प्रॉब्लम क्या है काफी सारे लोगों के मन में एक प्रश्न होता है कि सर मेरे पास ना राइट लीड नहीं आ रही है, मतलब मेरा बायर है ना उसका बजट नहीं है, या मेरे बायर को वो प्रोडक्ट महंगा लग रहा है, या उसको लग रहा है ये बढ़िया ब्रांड नहीं है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है। ध्यान रखिएगा, मार्केट में तीन तरह के क्लाइंट हैं। अब आपका क्लाइंट कौन सा है वो आपको चुनना है। Price conscious, brand conscious and quality conscious. एक ऐसा कस्टमर होता है जो हमेशा प्राइस के पीछे भागता है। जैसे आपका प्रोडक्ट है नब्बे का, किसी ने दिया पिचासी का, किसी ने दिया सत्तर का, तो वो सत्तर वाले से ले लेगा क्योंकि वो प्राइस वॉर के हिसाब से जी रहा है। उसे ये पता है मुझे सबसे सस्ता कहाँ मिलेगा, मैं वहां से लूंगा। जबकि उसको ये नहीं पता कि आफ्टर सेल सर्विस आप बेहतर दे सकते हैं, प्रोडक्ट में जेन्युइनिटी और हाई क्वालिटी मटेरियल आप प्रोवाइड कर सकते हैं। तो प्राइस कॉन्शियस क्लाइंट होता है। दूसरा होता है क्वालिटी कॉन्शियस। अब जो क्वालिटी कॉन्शियस क्लाइंट होता है ना, उसको ब्रांड से कोई लेना देना नहीं होता। वो ज़्यादातर तीन चार ब्रांड के अंदर क्वालिटी को कंपेयर करता है कि इनमें से सबसे बेस्ट क्वालिटी किसकी है। जिसकी क्वालिटी बेस्ट है वो उसी ब्रांड को खरीदता है, है ना। कई बार देखा है कि भाई कोई पर्सन है जो रीबॉक के शूज़ पहनता है, लेकिन उसने देखा है कि नाइकी का जो शू आया है उसका ये फीचर बहुत अच्छा है, ये क्वालिटी बहुत अच्छी है, तो वो नाइकी ले लेगा। या उसने देखा एडिडास का कोई और आया है या और कोई ब्रांड आया है, तो वो ब्रांड कॉन्शियस नहीं है, वो सिर्फ बेहतर क्वालिटी को देखता है, जिसके हिसाब से वो प्राइस पे करने के लिए तैयार है। और तीसरा जो क्लाइंट है ना, वो होता है ब्रांड कॉन्शियस। उसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि किसकी क्वालिटी कैसी है, वो तो एक ब्रांड के प्रति लॉयल होता है। तो बहुत सारी कंपनीज ब्रांड कॉन्शियस क्लाइंट को फोकस करती हैं, कोई प्राइस कॉन्शियस क्लाइंट को फोकस करती हैं और कई क्वालिटी कॉन्शियस क्लाइंट को फोकस करती हैं। अब ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपका प्रोडक्ट इन तीनों में से किस कैटेगरी में आता है। फाइन। उसके बाद आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको राइट लीड जनरेट करनी है। और राइट लीड का मतलब है आपको ऐसी जगह पर अपना एडवर्टाइज करना है, मार्केटिंग करनी है, प्रमोशन करनी है, जहां पर कंज्यूमर की परचेजिंग पावर उस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए। फाइन। जैसे मान लीजिए जहां पर लो इनकम ग्रुप के लोग रहते हैं, वहां पर आपने मर्सिडीज, ऑडी, बीएमडब्ल्यू का शोरूम खोल दिया, तो क्या वहां पर उस तरह के क्लाइंट मिलेंगे? नहीं ना। एक कंपनी जब कहीं भी अपना आउटलेट बनाती है या अपना प्रोडक्ट सेल करना चाहती है तो मार्केट रिसर्च करती है कि वहां पर लोगों की बाइंग कैपेसिटी कैसी है, और बाइंग कैपेसिटी के आधार पर ही वो अपने प्रोडक्ट को वहां लेकर जाती है। तो आपको ये जरूर देखना है कि जो प्रोडक्ट आप बाजार में बेचना चाह रहे हैं उसमें आपका कंज्यूमर जो है उसकी परचेजिंग पावर क्या है, कि क्या वो क्लाइंट उस तरह के प्रोडक्ट को खरीद सकता है, यदि हाँ तो वो आपके लिए राइट मार्केट है। उसके बाद नेक्स्ट जो करना है, विलिंग टू पे। फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि कस्टमर के पास बजट तो है, बाइंग पावर तो है, पर उस तरह के प्रोडक्ट को खरीदने की उसके मन में डिजायर नहीं है। तो आपको यह भी पता होना चाहिए कि डिजायर के साथ साथ क्या वो उस पर पैसा खर्च करने के लिए तैयार है। कई बार होता है बंदा पैसा खर्च करने के लिए भी तैयार है, लेकिन वो डिसीजन मेकिंग नहीं करता, मतलब right of decision making, decision कोई और लेगा। मैं एग्जाम्पल बताता हूं। जैसे मान लीजिए एजुकेशन की कोई ऐप है, अब मैं एजुकेशन की ऐप में किसी ऐप को प्रमोट नहीं कर रहा, लेकिन ये मान लेते हैं कि एजुकेशन की ऐप है, उस एजुकेशन की ऐप पर कोई कोर्स है और उस कोर्स की फीस है ट्वेंटी थाउजेंड। अब ये कोर्स जो है वो किसके लिए? उस स्टूडेंट के लिए जो वो कोर्स पढ़ना चाहता है।
और कौन खरीदेगा? जिसके पेरेंट्स के पास वो बाइंग कैपेसिटी होगी। लेकिन डिसीजन कौन लेगा कि उसको खरीदना है नहीं खरीदना? बच्चा नहीं ना, जो उसका यूजर है। तो यूजर डिसीजन नहीं ले सकता, यूजर सिर्फ बता सकता है कि मुझे ये कोर्स करना है। और डिसीजन कौन लेगा? उसका फादर या मदर, जिसके पास परचेजिंग पावर होगी। इसका मतलब कई बार हमें यह भी देखना होता है कि कस्टमर उस प्रोडक्ट को खरीद सकता है, खरीदने के साथ साथ उसको पे करने के लिए भी तैयार है, लेकिन डिसीजन मेकिंग किसके पास है? जैसे हमारे मॉड्यूलर किचन के बिजनेस में डिसीजन मेकिंग ज़्यादातर जो घर में फाइनेंस देख रहा है, हस्बैंड है या जो फैमिली का मुखिया है, वो पूरा फाइनेंस देख रहा है, तो उसके पास डिसीजन मेकिंग है। और पसंद करने वाला कौन है? वो लेडी जो किचन को यूज़ करेगी। तो यूज़र इसमें कोई और है, पसंद करने वाला कोई और है, और डिसीजन मेकिंग कोई और करेगा। तो हमें यह भी देखना होता है कि डिसीजन मेकिंग कौन करेगा, और साथ में हैव नीड, उसको उस प्रोडक्ट की जरूरत होगी तभी वो खरीदने के लिए तैयार होगा। फाइन। तो ये चीज़ें जब हम चेक करते हैं तो समझ लीजिए हम राइट कंज्यूमर राइट लीड तक पहुंचते हैं। और राइट लीड पर जब काम करते हैं ना तो रेशो ऑफ कन्वर्जन बहुत हाई होता है। और ये सारी चीज़ें सीखी जा सकती हैं कि भाई राइट कन्वर्जन कैसे हो, राइट लीड कैसे जनरेट करें, लीड को फॉलो कैसे करें, ये सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप सीख सकते हैं। आप लोगों के लिए मैंने एक कोर्स डेवलप किया और पिछले लंबे समय से लगभग तीस हज़ार से ज़्यादा बिजनेस ओनर इस कोर्स को कर चुके हैं। और इसका जो नेक्स्ट वर्जन है that is ROPE, result oriented programme for entrepreneurs. Entrepreneurs के लिए एक ऐसा प्रोग्राम जहां पर वो एक्चुअल बिजनेस की बातें सीखेंगे। फ्रेंड्स, हमारे देश का ना एक दुर्भाग्य है कि हमारे देश में जितने बिजनेस कोचेज हैं ना, या तो उन्होंने बिजनेस किया नहीं, 98% बिजनेस कोचेज ने अपनी लाइफ में बिजनेस नहीं किया, तो वो पढ़ा कैसे रहे हैं? वो कहीं ना कहीं बुक से कंटेंट लेते हैं, इंटरनेट से कंटेंट लेते हैं, किसी दूसरी कंपनी की केस स्टडी उठा लेते हैं और उसके आधार पर आपको सिखाना शुरू कर देते हैं। उन्हें ग्राउंड रियलिटी का पता ही नहीं है कि वास्तविकता में फैक्ट्री कैसे मैनेज करनी है, इंडस्ट्री कैसे मैनेज करनी है, लेबर बेस्ड प्रॉब्लम कैसे फोकस करनी है, स्टाफ के बीच में जो डिस्प्यूट मैटर है वो कैसे सॉल्व करने हैं, एक्सपेंशन के लिए क्या प्लानिंग करनी है। उसके लिए जरूरत है एक ऐसे व्यक्ति की जिसने अपनी लाइफ में रियल इंडस्ट्री को रन किया हो। तो मैंने आपके लिए डेवलप किया है result oriented programme for entrepreneurs, जहां पर हम एंटरप्रेन्योर्स को पूरी जर्नी सिखाएंगे कैसे अपने बिजनेस को एक कॉर्पोरेट सिस्टम के थ्रू डेवलप करना है, कैसे अपने बिजनेस में स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बनाना है और उसके बाद बिजनेस को एक्सेलरेट करने के लिए कैसे एक्सपेंशन की ओर लेकर जाना है, franchise network, dealership network, distributor network, इसके अलावा सी एंड एफ, एक्सपोर्ट, ये सारी चीजें मैंने अपनी कंपनी में पहले इंप्लीमेंट की हैं। दोस्तों, मेरे जीवन का ना एक ही उद्देश्य है, मैं केवल उसी विषय पर ट्रेनिंग देता हूं जिसका प्रैक्टिकल मैंने अपनी इंडस्ट्री में किया है। ये सारी चीजें मैं आपको सिखाने के लिए तैयार हूं। अभी बोर्ड पर दिए हुए नंबर पर कॉल करके पूछें कि नेक्स्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम किस शहर में और कब है, ताकि आप आसानी से अपनी सीट को बुक कर सकें। इसीलिए हमारा स्लोगन है कि रोप है तो होप है। अगर आप अपने जीवन में अच्छी आशावादी सोच रखते हैं कि मुझे लाइफ में कुछ करना है, तो अभी इस नंबर पर कॉल करें और नेक्स्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में जरूर जानें। इसके अलावा बिजनेस से रिलेटेड आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, ताकि आने वाले वीडियोस में उस तरह का कंटेंट हम आपको डिलीवर करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।